अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Sharel's kitchen. आज हम आपके साथ अपने किचन में बनाएंगे विंटर स्पेशल मोटी लाल मिर्च का अचार, जो कि सालों साल चलेगा, ख़राब नहीं होगा। और आप इसको मेरे तरीके से बनाएंगे तो आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने आधा किलो मोटी लाल मिर्च ले ली है। देखिए इस तरह से ये हमारी मोटी मिर्च है। इसको हम ऊपर से कैप इसका हटा देंगे। देखिए ऊपर से हम जो स्टेम का पार्ट है उसका कैप काट देंगे। अब हमें मिर्च को खाली कर लेना है। तो देखिए नाइफ़ से इस तरह से हम बीज के बीज और जो उसमें स्टेम लगा हुआ है, पल्प लगा हुआ है, उसको हम इस तरह से ढीला करेंगे। ध्यान रखें कि मिर्च हमारी कटना नहीं चाहिए। बहुत ही आसानी से हमें, देखिए हमने स्पून ले लिया है, उसके पीछे वाले पार्ट से देखिए इस तरह से हमें बीज को अच्छे से ढीला कर करके और इस तरह से निकाल लेना है। तो पूरी हमें मिर्च को खाली कर लेना है। देखिए इसके जो रेशे निकल रहे हैं ऑरेंज ऑरेंज, उसको भी निकाल लेना है और सारी मिर्च को हम अच्छे से खाली कर लेंगे। देखिए हमने इसको अच्छी तरह से खाली कर लिया है। मसाले के लिए हमने पैन ले लिया है। अभी हमने फ्लेम ऑन नहीं किया है। इसमें हमने चार टेबलस्पून मोटी सौंफ डाल दी है। दो टेबलस्पून खड़ा धनिया डाल देंगे। दो टेबलस्पून हमने ज़ीरा डाल दिया। एक टेबलस्पून हम मेथी दाना डालेंगे और चार टेबलस्पून हमने पीली राई ले ली है। अगर आपके पास काली हो तो आप काली ले सकते हैं। अब हम फ्लेम ऑन कर देंगे और इसको लो फ्लेम पर हमें इसको पंद्रह सेकंड के लिए चलाते हुए पहले भून लेना है। उसके बाद हम इसमें एक टीस्पून काली मिर्च भी डाल देंगे और एक टीस्पून अजवाइन डाल देंगे, जिससे हाजमे के लिए भी अच्छा होता है और अचार भी हमारा टेस्टी बनता है। अब इसको हम भून लेंगे। हमें इसका बहुत डार्क कलर नहीं करना, बस इतना करना है कि इसका मॉइस्चर सूख जाए और एक अच्छी सी खुशबू भुनने की आने लगे। बस इतना ही हमें इसको चलाते हुए भून लेना है। इससे हमारा अचार बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो देखिए हमने अच्छी तरह से इसको सब तरफ से चलाते हुए भून लिया है। एक अच्छी खुशबू इसमें भुनने की आने लगी है। अब हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको प्लेट में निकाल लेंगे। मसाला ठंडा होने के बाद हम इसको पीसेंगे। तो हमने मिक्सचर जार में सारा मसाला डाल देंगे।
अब इसमें कुछ पाउडर मसाले मिलाते हैं। एक टेबलस्पून हल्दी पाउडर, एक टेबलस्पून mango powder और एक टीस्पून हींग। ढाई टेबलस्पून इसमें हमने सफ़ेद नमक डाल दिया है और एक टेबलस्पून काला नमक डाल देंगे। इस मसाले को हम दरदरा पीस लेंगे। हमें बहुत महीन पाउडर इसका नहीं बनाना है। इसमें हम आधा टेबलस्पून कलौंजी भी डाल देंगे। कलौंजी को हम नहीं पीसेंगे, इसको खड़ा ही डालेंगे। हमने बीज मिर्च के निकाल लिए हैं अलग और देखिए जो इसमें रेशे थे लाल, उसको हमने मिक्सी में डालकर बिना पानी के पीस लिया। ये रेशे भी हम बीज में डाल देंगे। इसको भी हमें मिर्च में भरना है। अब जो मसाले हमने पीसे थे वो हम बोल में डाल देंगे। सारे मसाले अच्छे से हमने डाल दिए हैं और बीज और जो ऑरेंज रेशे थे उसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इधर हमने एक कप सरसों का तेल को अच्छे से खौला लेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए और फिर इसको ठंडा करने के लिए रख देंगे। आप देखिए हमारी मिर्चें खाली हो चुकी हैं और ये मसाला है जिसमें हम थोड़ा और इंग्रेडिएंट मिलाएंगे। तो हमने जो ऑयल गरम करके ठंडा कर लिया था उसमें से तीन टेबलस्पून ऑयल मसाले में डाल देंगे। देखिए इस तरह से हमें ऑयल को मसाले में डाल देना है। अब हम मसाले को मिक्स करेंगे। ऑयल को अच्छे से मसाले में हमें मिक्स कर लेना है। अब हम क्वार्टर कप विनेगर डालेंगे। तो हमने क्वार्टर कप विनेगर ले लिया है। अगर आप चाहें तो विनेगर के बदले क्वार्टर कप नींबू का रस ले सकते हैं। तो सारा हमने क्वार्टर कप विनेगर डाल दिया है और अपने मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए बहुत ही अच्छी तरह से हमें मसाले को मिक्स कर लेना है। अब हमारा मसाला अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम मसाले को मिर्च में भरेंगे। तो देखिए एक मिर्च हम उठाएंगे इस तरह और स्पून से इस तरह मसाले को डालते जाएंगे। देखिए हमने मसाला डाल दिया और अब ये उंगली से हम अंदर को दबा देंगे ताकि मसाला हमारा अंदर तक भरे। इस तरह से हम अंदर दबाते जाएंगे मसाले को। इस तरह से देखिए हमारी एक मिर्च अच्छे से भर जाएगी।
इसी तरह बाकी की मिर्चों को भी हम भर लेंगे। तो देखिए सारी मिर्च हमारी भर चुकी हैं। थोड़ा मसाला हमारा बच गया है, इसको भी हम यूज़ कर लेंगे। देखिए हमने एक बॉटल ले ली है जिसको हमने अच्छे से वॉश करके सुखा लिया है। इसमें हम सारी अपनी मिर्चें डाल देंगे। तो देखिए इस तरह से हमें मिर्चों को डालना है। ध्यान रखें कि मसाले वाला पार्ट ऊपर होना चाहिए, मसाला नहीं तो नीचे गिर जाएगा। तो सारी मिर्च का मसाला हमारा ऊपर ही होना चाहिए। इस तरह से हम इसको अरेंज कर देंगे। अब देखिए सारी मिर्चों को हम इसी तरह जार में मिर्चों को भर देंगे। देखिए जार हमारा अच्छे से हमने भर दिया है मिर्चों से। अब जो मसाला हमारा बच गया था वो हम इसी पर ऊपर से डाल देंगे। ये बहुत ही टेस्टी मसाला है। सारा मसाला डालने के बाद अब इसमें हम ऑयल डालेंगे। तो जो हमने ऑयल को पका कर रखा था वो ऑयल हम इसमें ऊपर से डाल देंगे। अब देखिए मैं इसमें एक कप ऑयल डाल रही हूँ क्योंकि इसी सीज़न में मैं इसको खा लूँगी। और अगर आपको साल भर के लिए बनाना है, इसको रखना है, तो इसमें आप इतना ऑयल डालें कि आपकी मिर्चें डूब जाएं। इससे ये होगा कि इसमें फंगस नहीं लगेगा और आपका aachar ख़राब नहीं होगा। आप इसको साल भर तक रख सकते हैं। अब देखिए बॉटल को इस तरह से हिला लेंगे ताकि हमारा ऑयल अच्छे से मिर्चों में लग जाएगा। अब इसको एक हफ्ते के लिए हम धूप में रखें तो बेस्ट रहेगा। अगर अगर आप किचन में भी रखेंगे तो भी ये गल जाएगा क्योंकि ये बहुत ही जल्दी गल जाता है। आप अगर इसको तीन दिन बाद भी खाना चाहें तो खा सकते हैं क्योंकि ये तीन दिन में आराम से पक जाता है। तो अगर आपको मेरे अचार की रेसिपी पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि इसी तरह आपको मेरी रेसिपी की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। दुआओं में याद रखें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।